दोस्तों, हर युग में अच्छाई और बुराई के बीच संघर्ष हुआ है। पुराणों में भी इस बात की पुष्टि हुई है, जहां परशुराम ने पृथ्वी से क्षत्रियों को 21 बार समाप्त कर दिया था। तब जब क्षत्रियों ने अपनी शक्ति का दुरुपयोग किया, तब परशुराम ने शस्त्र धारण किया, जीवन पर्यंत संघर्ष करते रहे, जहां उन्होंने 21 बार धरती पर से क्षत्रियों का नाश कर दिया। कथानक है कि है है वंशाधिपति कार्तवीर्य अर्जुन यानी सहस्रार्जुन ने घोर तप द्वारा भगवान दत्तात्रेय को प्रसन्न कर एक सहस्त्र भुजाएं प्राप्त की। एक बार राजा सहस्त्रबाहु अर्जुन शिकार खेलते खेलते जमदग्नि के आश्रम में पहुंच गया। मुनि जमदग्नि ने उसका आदर सत्कार किया। जमदग्नि ने अपनी गाय कामधेनु से इच्छित फल की प्राप्ति कर अपने राजा का उचित सेवा की। सहस्त्रबाहु उस वैभवशाली गाय को पाने की लालसा से पागल हो उठा और उन्हें बलपूर्वक आश्रम से ले गए। जब परशुराम को यह बात पता चली तो उन्हें पिता के सम्मान की खातिर कामधेनु वापस लाने की सोची और सहस्र अर्जुन से उन्होंने युद्ध किया। युद्ध में सहस्र अर्जुन की सभी भुजाएं कट गई और वह मारा गया। तब सहस्र अर्जुन के पुत्रों ने प्रतिशोधवश परशुराम की अनुपस्थिति में उनके पिता जमदग्नि को मार डाला। परशुराम की मां रेणुका पति की हत्या से विचलित होकर उनकी चिताग्नि में प्रविष्ट हो सती हो गई। इस घोर घटना ने परशुराम को क्रोधित कर दिया और उन्होंने संकल्प लिया कि मैं है है वंश के सभी क्षत्रियों का नाश करके ही दम लूँगा। क्रोधाग्नि में जलते हुए परशुराम ने सर्वप्रथम हैहयवंशियों की महिष्मती नगरी पर अधिकार किया। तदुपरांत कार्तवीर्य अर्जुन का वध। इसके बाद उन्होंने एक के बाद एक पूरे 21 बार इस पृथ्वी से क्षत्रियों का विनाश किया। यही नहीं, उन्होंने है है वंशीय क्षत्रियों के रुधिर से समन्तपंचक क्षेत्र के पांच सरोवर भर दिए और पिता का श्राद्ध सहस्र अर्जुन के पुत्रों के रक्त से किया।
अंत में महर्षि ऋचीक ने प्रकट होकर परशुराम को ऐसा घोर कृत्य करने से रोका। इसके पश्चात उन्होंने अश्वमेघ महायज्ञ किया और सप्तद्वीप युक्त पृथ्वी महर्षि कश्यप को दान कर दी। केवल इतना ही नहीं, उन्होंने देवराज इंद्र के समक्ष अपने शस्त्र त्याग दिए और सागर द्वारा उच्छिष्ट भूभाग महेंद्र पर्वत पर आश्रम बनाकर रहने लगे। तो दोस्तों, ये थी कहानी किस तरह से परशुराम ने अपने पिता के अपमान का बदला क्षत्रियों से लिया। 21 बार उन्हें इस धरती पर से समाप्त कर दिया। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।
Audio Jungle.